सभी कोश्योप्रभाद, रासा इंटरनेशनल स्कूल के ओनलाइन प्लेटफर्म पर आप सभी का स्वागत है क्लास फोर सब्जेक्ट हिंदी लिटरिचर चैप्टर 15 श्रिया की कनाड़ा यात्रा पेज नमबर 118 बिटा आज हम चैप्टर 15 श्रिया की कनाड़ा यात्रा पढ़ेंगे यात्रा करना किसे नहीं अचा लगता किसी विशेज जगे की यात्रा पर जाने के लिए तो मन रुमाज तोड़ता है श्रिया अपनी बहन के पास कनाड़ा गुमने गई वहाँ उसने खूब मज़े किये आओ उनकी यात्रा का वर्णन हम भी पढ़ते हैं श्रिया की बड़ी बहन श्रियांशी कनाड़ा के टोरंटो शहर में रहती थी वह टोरंटो की मशूर डॉक्टर थी एक दिन श्रिया घर में बैटी टीवी देख रही थी उसी समय उसकी मम्मी ने खुशी से चहकते हुए कहा श्रिया तुम्हारे लिए डाकिया लिफापा लाया है कल श्रियांशी ने फोन करके बताया कि वह तुम्हें सर्प्राइस देने वाली है जाओ जल्दी से लिफापा ले आओ सर्प्राइज की बास तुन च्रिया दर्वाजे की और भागी उसने डाकिये से लिफाफा लिया और जल्दी से उसे खोलने लगी लिफाफे मैं कनाडा जाने के लिए टिकेट थी वह खुशी से जूम उठी दीदी तुम बहुत अच्छी हो उसकी उडान आठ जून को थी अतहे उसके पास तैयारी के लिए केबल तीन दिन थे उसे कनाडा पहुचने की जल्दी थी इसलिए वह जोर शोर से तैयारी में जुट गई आठ जून को वह मम्मी पापा के साथ एरपूट गई आठ एपनी उडान के पतेक्शा करनी लगी होय जहाज के आते ही मम्मी ने कहा श्रीया कनाडा में दीदी को परेशान मत करना और अपना ध्यान रखना ठीक है मम्मी मैं ऐसा ही करूँगी श्रीया कहकर होय जहाज की ओर बढट गई वहा हवाई जहाज में बैट गई कुछी देर बाद हवाई जहाज ने उडान भरी और वहा आसमान में पहुँच गई वह पहली बार हवाई जहाज में बैठी थी इसलिए उसे थोड़ा डर लग रहा था पर जल्दी ही उसका डर खत्म हो गया रात्री में उसका हवाई जहार टोरंटो पहुच गया एरपोर्ट से बाहर निकलते ही उसे स्रियांशी दीदी दिखाई पड़ी वह दोड़कर उनसे लिपट गई और बोली दीदी मैं कब से कनाड़ा आना चाहती थी पर आपने मुझे देर से बोलाया इसलिए मैं आपसे नाराज हूँ नहीं श्रिया कनाड़ा में बहार से आई लोगों का रहना आसान नहीं होता यहां काम करने के लिए मैंने बड़ी मुश्किल से वर्क पर मिट पाया है श्रियांशी ने समझाते हुए कहा दीदी की परिशाणी जानकर श्रिया चुप हो गई फिर दौनों कार में बैट कर घर आ गई दौनों ने देर रात तक बातें की श्रियांशी ने श्रिया से कहा श्रिया रात काफी हो गई है अब हमें सुझाना चाहिए कल मैं तुम्हें टोरंटो और कनाडा की विशेज जगे घुमाऊंगी अगले दिन स्रियांशे उसे टोरंटो घुमाने ले गई सबसे पहले वे टोरंटो के मशूर सी एन टावर पहुँची सबसे खुबसूरत और मुचे टावर को देखकर श्रिया आश्र में पड़ गई वहब बोली दीदी यह तो बहुत उंचा है क्या हम इसके अंदर जा सकते हैं हाँ जा सकते हैं इस टावर में तीन भाग हैं प्रतन तल में दुकाने और रेंस्तरा है दूसरे और तीसरे पर गल्यारे हैं जिन पर चलने का अलग ही आनंद है स्रियांशी ने कहा तो फिर हमें रेंस्तरा में नाश्ता करना चाहिए क्योंकि हमने घर पर नाश्ता भी नहीं किया श्रिया ने कहा ये सुनकर स्रियांशी मुस्करा दी और फिर वे दौनों टावर के अंदर बने रेंस्टरा मैं गई वहाँ उन्होंने नास्ता किया फिर वे दौनों लिफ्ट से दूसरे तल पर पहुंचे दूसरी तनपल रेप पर चलने वाले में बहुत आनंद आता है दौनों रेंप पर चलने लगी रेंप पर चलते हुए उन्हें टोरंटों के आरंब के दिनों की पुरानी तस्वीरें दिखाई दी पुरानी तस्वीरें देखकर श्रिया को शेहर के विशे में आवश्च जानकारी मिली फिलिप्ट ने उन्हें गलियारे पर उतार दिया गलियारे की दीवार मूटे शीशे की बनी थी फर्ष भी कांच से बना था यह कांच तूट ना जाए श्रिया चलते हुए बोली डरो नहीं यह बहुत मजबूत है इस कांच को विशे धातुओं मिला कर बनाया गया है तुम कांच के उस पार देखकर टोरंटो शेहर का आनंद ले लो श्रियांशी कहते हुए उसके सिर पर हाथ फेरा यह सुन श्रिया का डर कुछ कम हुआ तो वह बहार का नजारा देखने लगी उसे दूर दूर तक शेहर फैला हुआ नजर आया आसमा चुमती अमारतें साफ चोड़ी सड़कें और उन पर दोड़ती रंगुरंगी का रहें उंचाई से तितलियों की तरहे लग रही थी उसे छोटे से दी पर बने हवाई अड़े पर खड़े हवाई जहाज भी दिखाई दिये सच्मुन सीएन टावर में टोरंटो शेहर देखने में बहुत मज़ा आता है मेरा तो वापस जाने का मन ही नहीं कर रहा है श्रिया चेहकते वे बोली सीएन टावर से निकल कर दोनों शेहर की सडकों पर पैदल गूमते हुए सेर करनी लगी तबी श्रिया ने कहा दीदी नजाने क्यों यह शेहर चीन जैसा लग रहा है तुमने ठीक पहचाना टोरंटो का कुछ भाग चीनी सब्बिता का प्रतीक है यहां चीनी लोगों द्वारा बनाया गया सामान चीनी आभूशन वस्त्र और इस तरह है यहां भारतीयों की तरह चीनी लोग भी रहते हैं और काम करते हैं श्रिया ने जानकारी दी फिर वे दोनों खरिदारी करने के लिए आलिशान मॉल में चाप पहुँची मॉल में पहुँचते ही श्रिया चिला उटी है बापरे इतना बड़ा पूरे दिन में भी हम इसे नहीं घूम सकते जरूरी सामान खरिदने के बाद नोंने आदमियों द्वारा खींचे जाने वाले रिक्षे पर सेर की ये रिक्षा केबल परेटकों के लिए चलते हैं ऐसे ही रिक्षे भारत में कॉलकाता में चलते हैं अंतर सिर्फ इतना है कि टोरंटो के रिक्षा चालक सड़क की और मू करके नहीं बलकि पीट करके रिक्षा चलाते हैं और शेहर की जानकारी भी देते हैं शिरिया को टोरंटो में बहुत मज़ा आ रहा था स्रियांशी ने उसे विश्व का प्रशिद नियागरा प्रपात दिखाने का फैसला किया वह उसे लेकर रेलवे स्टेशन पहुंची और ट्रपल डेकर मैं बैठ कर चल पड़ी चालिस मिनट बाद ट्रेन रुकी और दोनों स्टेशन से बाहर निकल कर एक होटल में जा पहुंची नियागरा प्रपात यहां से सो किलो मीटर दूर था शाम के साथ बच चुके थे अते उन्होंने होटल में ही रात बिताने का निर्ने किया अगले दिन स्रियांशी और श्रिया टैक्सी में बैठ कर नियागरा प्रपात की ओर चल पड़ी एक घंटे बाद एक बेरियर पर टैक्सी रुक गई और वे टैक्सी से उतर कर सरकारी बस में सवार हो गई यही बस उन्हें नियागरा प्रपात तक पहुंचाने वाली थी नियागरा प्रपात पहुंचते ही श्रिया खुशी से जूमने लगी वह चिलाई वा इतना सुन्दर यह तो बहुत बड़ा है हाँ मैं भी यह थक जाती हूँ तो चुट्टी लेकर यहीं आती हूँ यहां मैं तरुताजा हो जाती हूँ स्रियागरा प्रपात का पानी पचास फुट उपर से नीचे गिरता है तो पानी गिरने से धुंद का बादल उड़ता है जो परेटगों का मन मोह लेता है के टिकट लिए तो उन्हें प्लास्टिक के कपड़े दे दिये ताकि जरने के पानी से उनके कपड़े खराब न हो इस्टीमर जरने के समी पहुँचा तो स्रियागरा बोली देदी जरने का पानी मेरे उपर आ रहा है मैं भेट तो नहीं जाऊंगे नहीं कुछ नहीं होगा तुब बिना डरे जरने का मजा लो स्रियागरा प्रपात में बहुत मजा आया उसने स्रियागरा प्रपात के साथ खूब मस्ती की फिर वे इस्टीमर से उतर कर उपर बने टावर में जा पहुँचे श्रियागरा दुर्बीन से देखते हुए बोली दीदी मुझे नियागरा प्रपात के दूसरी और कुछ लोग चलते फिरते दिखाई दे रहे हैं वह कौन सी जगे है तुम दुर्बीन से इस समय अमेरिका में जहांक रही हो बे अमेरिकी हैं नियागरा प्रपात कनाड़ा को अमेरिका से अलग करता है श्रियांशी ने बताया पूरा दिन नियागरा प्रपात पर बिताने के बाद श्रिया और श्रियांशी वापस टोरंटो लोट आई श्रिया अपनी दीदी के साथ पूरे 15 दिन रही फिर वह विदा लेकर मुंबई लोटाई आज के लिए अत्ता ही बच्चों आपका चैप्टर कम्प्रीट हो गया है धन्य बाद